नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋतिक बोथरा और आप देख रहे हैं हमारा अपना चैनल Garima Bothara. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2020 के दोस्तों रद्द होने के बारे में। मैं आपको बता दूं दोस्तों, IPL पर बहुत बड़ा खतरा है वो मंडरा रहा है और अड़चास घंटे में बहुत बड़ा फैसला हो सकता है IPL के रद्द होने से संबंधित। और दोस्तों, एक बात तो मैं आपको बता दूं, यदि IPL रद्द नहीं भी होता है तो पंद्रह अप्रैल तक दोस्तों विदेशी खिलाड़ियों के वीज़ा पर दोस्तों प्रतिबंध लगा दिया गया है, यानी पंद्रह अप्रैल तक दोस्तों कोई भी विदेशी खिलाड़ी नहीं आ सकता। दोस्तों, इतना तो कन्फर्म अब तय हो चुका है कि दोस्तों यदि IPL होगा भी तो वो केवल भारतीय खिलाड़ियों के लिए होगा, विदेशी खिलाड़ी इसमें शामिल नहीं हो सकते हैं। पूरी न्यूज़ क्या है दोस्तों मैं आपको बता देता हूं, लेकिन आगे बढ़ने से पहले यदि आपने अभी तक हमारे अपने चैनल Garima Bothara को Subscribe नहीं किया है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन बटन को दबा दीजिए, जिससे सभी प्रकार के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके, IPL के रिगार्डिंग कोई भी खबर पहुंच सके। ये दोस्तों आप देख सकते हैं न्यूज़ एटीन इंडिया ने का हेडलाइन रद्द हो सकता है IPL, अड़चास घंटे में बड़ा ऐलान कर सकते हैं सौरव गांगुली। उनतीस मार्च से शुरू होने वाला इंडियन प्रीमियर लीग IPL 2020 रद्द होने के कगार पर पहुंच गया है। जल्दी सौरव गांगुली बड़ा ऐलान कर सकते हैं। दुनिया की सबसे बड़ी क्रिकेट लीग IPL अब कोरोना वायरस की चपेट में आती दिख रही है। दोस्तों देख सकते हैं कोरोना वायरस ने हर किसी को अपने दोस्तों चपेटे में ले लिया है, चाहे वो इंसान हो, चाहे वो जानवर हो या दोस्तों और कोई भी क्यों ना हो, कोरोना वायरस की चपेट में आती दिख रही है। खबर है कि इंडियन प्रीमियर लीग का तेरहवां सीजन कोरोना वायरस के चलते रद्द किया जा सकता है। दोस्तों इतनी बड़ी न्यूज एजेंसी ये बात कर रही है तो इसमें बहुत बड़ा दम की बात है दोस्तों, रद्द होने की कगार पर आ चुका है IPL. सूत्रों की माने तो बीसीसीआई सौरव गांगुली इस पर बड़ा फैसला ले सकते हैं और अगले अड़चास घंटों में IPL के रद्द होने की घोषणा कर सकते हैं। दोस्तों इन्होंने तो यहां तक लिख दिया है कि अगले अड़चास घंटों में IPL के रद्द होने की दोस्तों सौरव गांगुली घोषणा भी कर सकते हैं। बता दें IPL का आगाज उनतीस मार्च से शुरू होना था, लेकिन अब इसके रद्द होने की आशंका जताई जा रही है। दोस्तों भारत सरकार ने रद्द किए वीजा। बता दें कोरोना वायरस को वैश्विक महामारी घोषित कर दिया गया है। वैश्विक स्वास्थ्य संगठन ने इसका ऐलान किया। कोरोना वायरस को देखते हुए भारत सरकार ने भी भारत आने वाले लोगों के सभी तरह के वीजा रद्द कर दिए। हालांकि डिप्लोमेटिक वीजा, आधिकारिक यूएन या इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के रोजगार संबंधित प्रोजेक्ट विशेष से जुड़े वीजा होल्डर्स को इसमें छूट दी गई है। यह फैसला तेरह मार्च दो हज़ार बीस की आधी रात से प्रस्थान पर लागू हो जाएगा। अब चूंकि भारत सरकार ने देश में आने वालों के सभी तरह के वीजा रद्द कर दिए हैं तो विदेशी खिलाड़ी भारत में IPL खेलने कैसे आ पाएंगे। इस खबर के बाद IPL के रद्द होने का दोस्तों अंदेशा हो रहा है। जो मैंने आपको पहले ही न्यूज बता दी है दोस्तों कि IPL के रद्द होने का जो खतरा है वो इस कारण ही। दोस्तों मैं आपको बता दूं, दो राज्य सरकार है IPL के खिलाफ। बता दें महाराष्ट्र और कर्नाटक की सरकार IPL 2020 आयोजित करने के खिलाफ है। एक न्यूज चैनल की रिपोर्ट के मुताबिक कर्नाटक सरकार ने बेंगलुरु में IPL नहीं कराने को लेकर मोदी सरकार को खत लिखा है। वहीं महाराष्ट्र सरकार के स्वास्थ्य मंत्री राजेश टोपे ने भी IPL को स्थगित करने की बात कही है। दोस्तों एक बात और बता दूं, महाराष्ट्र सरकार ने तो यह लगभग कन्फर्म कर दिया है कि यदि उनके राज्य में यदि IPL करवाया भी जाता है तो खाली स्टेडियम में मैच होगा, यानी कोई भी दोस्तों जो मुंबई में है रहने वाले हैं उनके लिए मैं बता दूं मैच देखने नहीं जा पाएगा। उसके बाद में आगे ऐसे में साफ IPL 2020 पर संकट के बादल और गहरा गए हैं। कुछ ही घंटों में इस पर बड़ा ऐलान किया जा सकता है। अगर IPL का तेरहवां सीजन रद्द कर दिया जाता है तो फ्रेंचाइजियों, खिलाड़ियों और क्रिकेट फैंस को बड़ा नुकसान होना दोस्तों तय है। क्रिकेट फैंस के लिए यह बुरी खबर हो सकती है। कोरोना वायरस के वजह से दोस्तों ये जो सीरीज IPL की वो रद्द हो सकती है। यही न्यूज़ थी दोस्तों जो मैं आपके साथ में Share करना चाह रहा था। वीडियो को दोस्तों अधिक से अधिक Share कर दीजिए, जिससे IPL 2020 के सभी फैन फैंस को यह खबर पहले ही पहुंच सके। और साथ ही साथ दोस्तों जो एग्जाम के लिए IPL का इंतजार कर रहे हैं उन्हें दोस्तों अब इस बात की कोई दिक्कत नहीं आने वाली। उनके लिए अच्छी खबर कहते हैं हम कि उन्हें एग्जाम में अब दोस्तों IPL है वो दखल नहीं देने वाला है। हो सकता है IPL को दोस्तों शेड्यूल चेंज करके थोड़ा आगे कर दिया जाए, लेकिन अब दोस्तों इसके रद्द होने पर ही सबसे बड़ा फैसला है वो अड़चास घंटे में आ सकता है। जब भी दोस्तों कोई नया फैसला आएगा मैं आपके साथ वीडियो Share करके आपको बता दूंगा। धन्यवाद दोस्तों।